Hello friends, welcome back to my channel. Friends, आज मैं आपको दो recipes बताऊंगी। एक स्पेशल विंटर स्पेशल डिनर आप तैयार करें और एंजॉय करें, बहुत ही मज़ा आएगा। विंटर स्पेशल है मटन आलू करी और स्पेशली विंटर में जो बनाते हैं हम, मैं बना बताऊंगी आपको गुड़ के चावल, जो बहुत ही टेस्टी और बहुत ही मज़ेदार लगते हैं, बच्चों को तो बहुत ही पसंद आते हैं। तो आप ज़रूर बनाएं और सबको खिलाएं। तो चलिए जल्दी से सबसे पहले हम गुड़ के चावल बनाने के लिए यहाँ पर दो कटोरी चावल लेंगे और उन्हें अच्छे से वॉश करेंगे तीन से चार बार और भिगो कर रख देंगे एक घंटे के लिए। और जल्दी से मैं यहाँ पर आलू मटन करी के लिए एक मसाला तैयार कर लेती हूँ, जिसमें मैंने दो मीडियम साइज़ की प्याज ली हैं, दो मीडियम साइज़ के टमाटर और अदरक लहसुन, ये हम पीसेंगे। फ्रेंड्स, वैसे तो टमाटर हम चॉप करके भी डाल सकते हैं, लेकिन मेरा एक्सपीरियंस ये है कि आलू मटन करी जब भी मैंने बनाई है तो मैंने टमाटर जो है मिक्सी में ग्राइंड कर लिया है सबके साथ, तो तभी बहुत अच्छा अलग टेस्ट, अच्छा टेस्ट आता है। और यहाँ पर जल्दी से मैंने लिया है तीन बड़े चम्मच यहाँ पर आलू मटन करी मैं बना रही हूँ, आलू गोश्त जैसे हम कहते हैं। और फिर हम इसमें कुछ साबुत मसाले डालेंगे, बड़ी इलायची और तीन चार लौंग, जो बेसिक हमारे साबुत मसाले होते हैं ये हम डाल देंगे। काली मिर्च आधा चम्मच के करीब हम इसमें काली मिर्च ले लेंगे। और यहाँ पर ये गर्म हो रहे हैं, गैस को हमने मीडियम करा है और एक चम्मच के हिसाब से हमने यहाँ पर ज़ीरा ले लिया है और दो तेज़ पत्ता ये हम डालेंगे। यहाँ पर हमने साबुत मसाले डाल दिए हैं और थोड़े से मसाले गर्म हुए, हमने यहाँ पर मटन अच्छे से धो के रख दिया था, वो हम इसमें डाल देंगे और थोड़ा सा चलाएंगे। और इसके बाद जो मसाला हमने पीसा है प्याज टमाटर और अदरक लहसुन का, वो हम इसमें डाल देंगे। थोड़ा सा मिक्स कर लेंगे मसाले को मटन में। और इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर हम जो बेसिक मसाले हैं वो डालेंगे। धनिया पाउडर है, यहाँ पर मैंने दो चम्मच धनिया पाउडर का यूज़ किया है, वो इसमें हम लेंगे। और एक चम्मच भर के लाल मिर्च पाउडर, थोड़ा सा चटपटा हम बनाएंगे। और इसमें फ्रेंड्स आधा चम्मच मैंने इसमें कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर लिया है, बहुत अच्छा कलर आता है इससे। और आधा चम्मच मैंने लिया है हल्दी पाउडर और नमक टेस्ट के अकॉर्डिंग इसमें डाल देंगे। और इन मसालों को अच्छे से मटन में मिक्स कर लेंगे और बस फिर हम फ़ौरन ही ढक्कन लगा के मटन को गलाएंगे, क्योंकि हम भूनेंगे बाद में। जितने भी टाइम में आपके घर में मटन गल जाता होगा उतनी देर हम इसे पकाएंगे।
इतने मटन गलता है, हम यहाँ पर आलू काट के बाकी की तैयारी कर लेते हैं। यहाँ पर आलू काट के रख लेते हैं। यहाँ पर ये देखिए स्पेशली फ्रेंड्स aloo mutton curry जब भी हम बनाते हैं या मैं बनाती हूँ, स्पेशली जो बड़े आलू जो होते हैं थोड़े बड़े साइज़ में काटती हूँ, कट करती हूँ। तो ये एक्चुअली मेरे गाँव की रेसिपी है। गाँव जब भी मैं जाती थी तो वहाँ जब भी आलू गोश्त या आलू मटन बनता था तो उसमें बहुत बड़े बड़े साइज़ के आलू रखते थे और टेस्टी भी बहुत लगता था। तो जब से ही मैं जो आलू हैं बड़े साइज़ के ही काटने लगी हूँ। ये आपके ऊपर है, ऑप्शनल है, आप जैसे चाहें वैसे कर सकते हैं। और यहाँ पर मैंने आलू भी कट करके रख लिए हैं। अब तैयारी हम करते हैं फ्रेंड्स गुड़ के चावल बनाने के लिए। यहाँ पर मैंने एक बड़ा चम्मच रिफाइंड ऑयल लिया है और इसमें यहाँ पर ये जो गोला होता है ड्राई नारियल, वो इस तरीके से मैं यहाँ पर कट कर रही हूँ स्लाइस से। लेकिन इतने में ही बच्चे आए, उन्होंने कहा कि हम ये स्लाइस मुँह में आएंगे तो हमें ऐसे नहीं चाहिए, तो मैं यहाँ पर ग्रेट करने लगी। तो आप चाहें जैसे चाहें आप इस तरीके से ग्रेट करके भी डाल सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने अच्छे से नारियल को ग्रेट कर लिया। जो पीसेस है वो भी हम इसमें डाल देंगे और साइड में रख लिया है। और अब हम ले लेते हैं फ्रेंड्स गुड़। और यहाँ पर दो कटोरी मैंने चावल लिए हैं, उसी हिसाब से हमने यहाँ पर गुड़ लिया है। और ये देखिए यहाँ पर, और ये बड़े बड़े पीसेस हैं गुड़ के, और मैं लेकिन इन्हें छोटा छोटा कट कर लेंगे क्योंकि हमें इन्हें ये पिघल जाएगा गुड़, तो हम इन्हें छोटे साइज़ में कर लेंगे। यहाँ पर देखिए मैंने छोटे छोटे पीस कर लिए हैं। और यहाँ पर जो ऑयल है वो थोड़ा गर्म हो गया है। और यहाँ पर देखिए मैंने जो नारियल था ग्रेट करके रखा था वो डाल दिया है। और ये कुछ कटे हुए बादाम हैं। आप जैसे जितना जो भी आप इसमें ड्राई फ्रूट्स चाहते हैं फ्रेंड्स वो आप इसमें डाल सकते हैं। किशमिश है, काजू है, और वो आप इसमें डाल सकते हैं। और यहाँ पर अब मैंने गुड़ डाल दिया है। अब थोड़ा सा हम चम्मच से चलाएंगे गुड़ को। बस ज़्यादा इसमें इंग्रेडिएंट्स नहीं डलते, लेकिन बहुत टेस्टी ये गुड़ के चावल बनके तैयार होते हैं विंटर स्पेशल। अब मैं यहाँ पर चावलों के हिसाब से पानी डाल दूँगी। मैंने दो कटोरी चावल लिए थे और उस हिसाब से तीन कटोरी मैंने यहाँ पर पानी डाल दिया है। और थोड़ा सा हम टेस्ट एनहेंस करने के लिए एक चम्मच असली घी डाल देंगे। और यहाँ पर देखिए पानी में बॉयल आ गया है। बस इस टाइम हम चावल डाल देंगे। चावल को भीगे हुए भी टाइम हो गया है। और यहाँ पर चावल डाल दिए हैं और सेट कर लेंगे। यहाँ पर मीठा सेट कर लेंगे, अगर आपको कम लगता है आप थोड़ा गुड़ और डाल सकते हैं। और यहाँ पर अब हम ढक्कन लगाएंगे और चावलों के गलने तक एक सीटी तक हम इसे पकाएंगे और यहाँ पर रेडी है। इधर ही यहाँ पर हमारा मटन हो चुका है। हमने कुकर का ढक्कन खोल लिया है। अब इसे हम भूनेंगे क्योंकि हमने जल्दी सीटी लगाई थी, मटन यहाँ गल चुका है। अब इसमें हम अच्छे से भूनेंगे। और फ्रेंड्स एक मेरा टिप ये है, भूनते टाइम अगर आप थोड़ा सा हरा धनिया इसमें डाल देंगे तो बहुत अच्छा टेस्ट आएगा। मैं हमेशा यही करती हूँ। और दो तीन हरी मिर्चें भी मैंने साबुत इस तरीके से ही भुनते में ही डाल दी हैं।
और यहाँ पर फ्रेंड्स एक बड़ा चम्मच मैं लूँगी दही, क्योंकि मटन की recipes या नॉन वेज recipes में अगर दही डल जाए तो बहुत ही टेस्ट ज़बरदस्त हो जाता है। दही तो मस्ट है तो यहाँ पर मैंने एक बड़ा चम्मच दही लिया है, उसे भी हम अच्छे से भूनेंगे। अब हम इतना भूनेंगे ताकि पानी थोड़ा ड्राई हो जाए और मसाला अच्छे से भुन जाए। यहाँ पर मसाला अच्छे से भुन चुका है। लास्ट ये है कि हमें यहाँ पर हमने आलू डाल दिए हैं, कट करके रखे थे, और एक मिनट के लिए आलूओं को भी मसाले में और मटन में अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और यहाँ पर सब मसाला अच्छे से भुन चुका है। अब हम यहाँ पर फ्रेंड्स ग्रेवी हमें कितनी रखनी है, पानी उसमें कितना रखना है, उस हिसाब से हम पानी एडजस्ट कर लेंगे। यहाँ पर मैंने एडजस्ट कर लिया है। अब हमें आलूओं को गलाना है तो हम कुकर का ढक्कन लगाएंगे और आलूओं के गलने तक एक सीटी तक इन्हें पकाएंगे। और यहाँ पर हमारा आलू गोश्त भी और aloo mutton curry बनकर तैयार हो जाएगी। तो अब हमारा है सर्विंग का टाइम, तो हम सर्व कर लेते हैं दोनों चीज़ों को। मज़ेदार विंटर स्पेशल डिनर बिल्कुल तैयार है। यहाँ पर सबसे पहले हम सर्व करते हैं गुड़ के चावल। और ये देखिए एकदम कलर भी बहुत अलग आता है इनका, जो हम नॉर्मल राइस जिस किसी भी तरीके के राइस बनाते हैं, और टेस्टी तो बहुत ज़्यादा होते हैं, बच्चों को बहुत पसंद आते हैं, बच्चे बड़े सब बहुत खुशी से खाते हैं। और ऊपर से सर्व करेंगे ग्रेट किए हुए नारियल से। और यहाँ पर हमारे aloo mutton curry, आलू गोश्त भी बनकर बिल्कुल तैयार है। इसे भी हम सर्व करेंगे गर्मा गर्म। आप नान से सर्व कर सकते हैं और आप सिंपल रोटी से भी सर्व कर सकते हैं। ऊपर से फ्रेंड्स अगर आप गरम मसाला डाल देंगे तो और भी मज़ा आ जाएगा। और इसे गार्निश करेंगे हरे धनिए से और कुछ हरी मिर्चों से, वो भी हम इसे साबुत ही डालेंगे। बहुत ही टेस्टी और ज़बरदस्त डिनर बनकर तैयार है, तो इसको ज़रूर ट्राई करें। यहाँ पर मैंने डिनर कर लिया है सर्व और सबको लग रही है बहुत तेज़ भूख। चलिए ऐसे ही आपको मज़ेदार recipes अगर चाहिए तो मेरे चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। तो नेक्स्ट वीडियो तक के लिए चलती हूँ। अल्लाह हाफिज़।